हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं W A AYURVEDA WITH AMIT। आज इस वीडियो में देखने वाले रचना और क्रिया शारीर के MCQ जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए हम लोग देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। आचार्य सुश्रुत ने स्त्रियों में पेशी, पेशी गणना की है। ऑप्शन ए 520, ऑप्शन बी 700, ऑप्शन सी 360, ऑप्शन डी 600। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यकृत पीलिया को किसका आशय कहा है? ऑप्शन ए मधुमेह आशय, ऑप्शन बी रक्ताशय, ऑप्शन सी रासाशय, ऑप्शन डी उपरोक्त में कोई नहीं। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आचार्य गंगाधर ने फुफ्फुस को नाम दिया है। ऑप्शन ए हृदय, ऑप्शन बी क्लोम, ऑप्शन सी नाभि, ऑप्शन डी नाड़ी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुर्च में शरीर में कुर्च है। ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी दस, ऑप्शन डी बारह। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आचार्य सुश्रुत ने सुश्रुत के अनुसार गर्भ में हृदय की उत्पत्ति का समय है। ऑप्शन ए प्रथम मास, ऑप्शन बी सप्तम मास, ऑप्शन सी चतुर्थ मास, ऑप्शन डी तृतीय मास। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अस्थियों के संघात है। ऑप्शन ए बारह, ऑप्शन बी चौदह, ऑप्शन सी सोलह, ऑप्शन डी अठारह। चलो इसका आंसर देखते हैं।
तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चतुर्थ मास में दो हृदय किस आचार्य ने कहा है? ऑप्शन ए सुश्रुत ने, ऑप्शन बी चरक ने, ऑप्शन सी गौतम ने, ऑप्शन डी याज्ञवल्क्य ने। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शरीर में सीमंतों की संख्या है? ऑप्शन ए बारह, ऑप्शन बी चौदह, ऑप्शन सी सोलह, ऑप्शन डी अठारह। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक स्वस्थ व्यक्ति में आरबीसी की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए चालीस से तैंतालीस लाख प्रति घन मिलीमीटर, ऑप्शन बी साठ से पैंसठ लाख प्रति घन मिलीमीटर, ऑप्शन सी पचपन पचास से पचपन लाख प्रति घन मिलीमीटर, ऑप्शन डी पैंतालीस से पचास लाख प्रति घन मिलीमीटर। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिरा मूल स्थान किसको कहा गया है? ऑप्शन ए हृदय को, ऑप्शन बी मस्तिष्क को, ऑप्शन सी वृक्क को, ऑप्शन डी नाभि को। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिर में रंध्र की गणना किस आचार्य ने की है? Option A Charak, option B Sushruta, option C Vagbhata, option D Bhavprakash. चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शरीर में अस्थियों की गणना किस वर्ष पर आधारित है? ऑप्शन ए बीस वर्ष, ऑप्शन बी अठारह वर्ष, ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष, ऑप्शन डी तीस वर्ष। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गर्भ में सभी अंग एक साथ उत्पन्न होते हैं, यह उक्ति किस आचार्य की है? Option A Dhanvantari, option B Kumar Shiv, option C Marich Kashyap, option D Vaidya Janak. चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राचीन माता अनुसार आकृति भेद से अस्थियों की अस्थियों के प्रकार हैं। Option A four, option B five, option C six, option D eight. चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आधुनिक माता अनुसार आकृति भेद से अस्थियों के प्रकार हैं। Option A four, option B five, option C six, option D eight. चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गर्भ में सर्वप्रथम इंद्रियों की उत्पत्ति किस आचार्य ने मानी है? Option A Bhadrakapya, option B Vaidya Janak, option C Parashar, option D उपरोक्त सभी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वैदिक विद्वानों के अनुसार अस्थियों की संख्या है। ऑप्शन ए 300, ऑप्शन बी 208, ऑप्शन सी 360, ऑप्शन डी 340। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो हृदनी कौन से मास में गर्भिणी कहलाती है? ऑप्शन ए छठे मास में, ऑप्शन बी नौवें मास में, ऑप्शन सी चौथे मास में, ऑप्शन डी पांचवें मास में। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राचीन शल्य शल्य शास्त्रियों के अनुसार अस्थियों की संख्या ऑप्शन ए तीन सौ, ऑप्शन बी दो सौ आठ, ऑप्शन सी तीन सौ साठ, ऑप्शन डी तीन सौ चालीस। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्त्री में उपयुक्त ऋतु काल माना गया है ऑप्शन ए दो आर्तव के मध्य का, ऑप्शन बी आर्तव के साथ, ऑप्शन सी आर्तव पश्चात बारह दिन, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आधुनिक शरीर विज्ञानों विज्ञानों के अनुसार अस्थियों की संख्या ऑप्शन ए दो सौ अस्सी, ऑप्शन बी दो सौ छः, ऑप्शन सी दो सौ आठ, ऑप्शन डी दो सौ सत्तर। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। त्वचा संख्या सुश्रुतों अनुसार है option A seven, option B two, option C eight, option D four. चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए छत्तीस, ऑप्शन बी बत्तीस, ऑप्शन सी अट्ठाईस, ऑप्शन डी चौंतीस। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वृक्क को किस स्रोतस का मूल कहा गया है? ऑप्शन ए मेदोव, ऑप्शन बी मांसव, ऑप्शन सी रसव, ऑप्शन डी मूत्रव। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक पाद में कुल अस्थियों अस्थिया की अस्थियां होती है ऑप्शन ए चालीस, ऑप्शन बी पचास, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी बीस। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो इसका आंसर होगा सी। चलिए अब क्रिया शरीर का अपन MCQ देखने वाले हैं। आहार और औषध आदि को आमाशय तक पहुंचाने का कार्य करती है। ऑप्शन ए समान वायु, ऑप्शन बी व्यान वायु, ऑप्शन सी उदान वायु, ऑप्शन डी प्राण वायु। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोलना, गाना, प्रयत्न करना यह कर्म किसने किसके हैं? ऑप्शन ए समान वायु, ऑप्शन बी व्यान वायु, ऑप्शन सी उदान वायु, ऑप्शन डी प्राण वायु। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वेद व अम्बु व स्रोत का नियमन किसके द्वारा होता है? ऑप्शन ए समान वायु, ऑप्शन बी अपान वायु, ऑप्शन सी उदान वायु, ऑप्शन डी प्राण वायु। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऊर्ध्व अध तिर्यक आकुंचन प्रसारण आदि पांच चेष्टाएं किसके द्वारा होती है? ऑप्शन ए समान वायु, ऑप्शन बी व्यान वायु, ऑप्शन सी उदान वायु, ऑप्शन डी प्राण वायु। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रमेह अश्मरी मूत्रकृच्छ कौन सी वायु की विकृति अवस्था से होती है? ऑप्शन ए समान वायु, ऑप्शन बी व्यान वायु, ऑप्शन सी उदान वायु, ऑप्शन डी अपान वायु। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हृदय प्रदेश में रहने वाला कौन से पित्त है? ऑप्शन ए रंजक पित्त, ऑप्शन बी आलोचक पित्त, ऑप्शन सी पाचक पित्त, ऑप्शन डी साधक पित्त। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आचार्य वेल के अनुसार मन की क्रिया किसके अधीन मानी है? ऑप्शन ए वात, ऑप्शन बी पीत, ऑप्शन सी कफ, ऑप्शन डी आत्मा। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वात के नानात्मक विकारों की संख्या मानी गई है। ऑप्शन ए साठ, ऑप्शन बी तिरसठ, ऑप्शन सी अस्सी, ऑप्शन डी चौरासी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वात का नानात्मक विकार है। ऑप्शन ए अक्षी वायुदास, ऑप्शन बी ओष्ठभेद, ऑप्शन सी तिमिर, तिमिर, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पित्त आवृत वात दोष का लक्षण है। ऑप्शन ए भ्रम, ऑप्शन बी गुरुता, ऑप्शन सी शोष, ऑप्शन डी सत्य। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कफ आवृत वात दोष का लक्षण है। ऑप्शन ए शैत्य, ऑप्शन बी गुरुता, ऑप्शन सी से शोष, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आढ़े वात रोग वात के किससे आवृत होने पर होता है? ऑप्शन ए माजा आवृत, ऑप्शन बी मांस आवृत, ऑप्शन सी मेद आवृत, ऑप्शन डी रक्त आवृत। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भोजन करने पर कुक्षी में वेदना होना वात के किस किससे आवृत होने पर होता है? ऑप्शन ए मज्जा आवृत, ऑप्शन बी अन्न आवृत, ऑप्शन सी मेद आवृत, ऑप्शन डी रस आवृत। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परिकृति का लक्षण वात के किससे आवृत होने पर होता है? ऑप्शन ए मज्जा आवृत, ऑप्शन बी मांस आवृत, ऑप्शन सी मल आवृत, ऑप्शन डी रक्त आवृत। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रोमांच भाव और अरुचि लक्षण कब से किसके आवृत होने पर होता है? ऑप्शन ए प्राणवायु, ऑप्शन बी अपान वायु, ऑप्शन सी उदान वायु, ऑप्शन डी समान वायु। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पित्त आवृत अपान वायु का लक्षण है। ऑप्शन ए रक्त प्रदर, ऑप्शन बी गुद प्रदा, ऑप्शन सी मूत्र मार्ग प्रदा, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कफ आवृत अपान वायु का कर्म है। ऑप्शन ए आम पुरुष का आना, ऑप्शन बी कफ प्रमेय कफज प्रमेय, ऑप्शन सी विदीर्णम मल प्रवृत्ति, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अतिस्वेद उत्पत्ति रोमांच अंग सुप्ति लक्षण होते हैं। ऑप्शन ए व्यान आप व्यान आवृत प्राणवायु, ऑप्शन बी प्राण आवृत व्यान वायु, ऑप्शन सी समान आवृत अपान वायु, ऑप्शन डी प्राण आवृत उदान वायु। चलो इसका आंसर देखते हैं।
तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राण वायु से आवृत उदान वायु का कर्म है। ऑप्शन ए निश्वास बाधा, ऑप्शन बी प्रतिश्याय, ऑप्शन सी मुख शोष, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राण तथा उदान का आवरण विशेष कष्ट कारक किसने माना है? Option A Acharya Dalhan, option B Acharya Charak, option C Acharya Sushruta, option D Acharya Bhel. चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वात क्षय का लक्षण है। ऑप्शन ए मलनता, ऑप्शन बी वाणी अल्पता, ऑप्शन सी श्लेष्मिक रोगों की उत्पत्ति, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आचार्य चक्रपाणि ने वात वृद्धि का लक्षण विशेष रूप से कहा है। ऑप्शन ए मनोभ्रम, ऑप्शन बी म्लानता, ऑप्शन सी प्रलाप, ऑप्शन डी उत्साह हानि। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आचार्य डलहन ने वात वृद्धि का लक्षण विशेष रूप से कहा है। ऑप्शन ए मनोभ्रम, ऑप्शन बी मलनता, ऑप्शन सी प्रलाप, ऑप्शन डी उत्साह हानि। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वात का संचय प्रकोप और प्रशमन क्रमशः होता है। ऑप्शन ए ग्रीष्म वर्षा शरद, ऑप्शन बी वर्षा हेमंत शिशिर, ऑप्शन सी हेमंत शिशिर ग्रीष्म, ऑप्शन डी शरद हेमंत ग्रीष्म। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाथ पैर का फटना, वचाल, गदगद स्वर यह किस प्रकृति के लक्षण हैं? ऑप्शन ए वात प्रकृति, ऑप्शन बी पित्त प्रकृति, ऑप्शन सी कफ प्रकृति, ऑप्शन डी वात कफ प्रकृति। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा ए।